हरियाणा के रेवाड़ी में कंपनी में बॉयलर फटने से घायल पांच मजदूरों की मौत की खबर सामने आई है। इस हादसे में 40 कर्मचारी घायल हुए थे। जानकारी के अनुसार रेवाड़ी जिले के धारूहेड़ा की lifelongfactory है। यहां पर शनिवार को प्रेशर पाइप फटने से 40 कर्मचारी घायल हो गए थे। हादसे में झुलसे श्रमिकों में से चार घायलों ने बीते मंगलवार देर रात रोहतक में दम तोड़ दिया। ऐसे में मरने वालों की संख्या अब पांच हो गई है। स्थानीय पुलिस ने पांच मौतों की पुष्टि की है। हादसे में घायल छह अन्य कर्मचारियों की हालत नाजुक बनी हुई है। जानकारी मिली है कि रोहतक पीजीआई से आठ कर्मचारियों को दिल्ली के सफदरगंज अस्पताल रेफर किया गया था। ये सभी बर्न वार्ड में भर्ती हैं। यहाँ पर उत्तर प्रदेश के बहराइच के गांव भाकरी के विजय की मौत हो गई है। वहीं रोहतक में यूपी के मैनपुरी के गांव उसानिधा के अजय उम्र बत्तीस, गोरखपुर के गांव सेवल के रामू उम्र 28 और फैजाबाद के गांव जखौली के राजेश उम्र 38 की मौत हुई है। उधर घटना शनिवार को पेश आई थी। इस मामले में पुलिस ने रविवार को केस दर्ज किया था। हरियाणा के मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी ने घटना के उपमंडलीय मजिस्ट्रेट के तहत पर जांच के आदेश दिए। फिलहाल पुलिस भी घटना की जांच कर रही है। मामले में ठेकेदार सहित अन्य पर धारा दो सौ सतासी, तीन सौ सैंतीस और चौंतीस के तहत केस दर्ज किया गया है। कंपनी में ऑटोमोबाइल के स्पेयर पार्ट्स बनाए जाते हैं। साथ ही मामले में सीएम द्वारा गठित कमेटी भी जांच कर रही है। हादसे में झुलसे कर्मचारियों के मुताबिक हादसे के वक्त कंपनी में लगा बड़ा इमरजेंसी गेट बंद था। इस कारण आग लगने के बाद कर्मचारी फंसे रहे। अगर मौके पर गेट खोल दिया जाता तो कई कर्मचारी झुलसने से बच सकते थे।